काशिपूर के राच की चिकस्ताले में बने आईसोलेशन बार्ड में भड़ती यूवक की कोरोना पॉजिटीव रिपोर्ट आने से हड़कम मत गया हानन पानन में पुलिस के आलाधिकारी मौके पर पहुंच गए पॉजिटीव यूवक बाचपूर के पास कनोरा गाउं का रहने बाला है और दिल्ली में सेलूर में कारे करता है पॉजिटीव यूवक को तुरंती हल्दुआने के लिए एंबुलेंसे भेज दिये गया काशिपूर में आज उस वक्त हड़कम मत गया जब सरकारी अस्पताल में बने आईसोलेशन बाड में बढ़ती एक यूवक की कुरोना पॉजिटीव रिपोर्ट आ गई जिसके बाद सरकारी अस्पताल के अधिकारियों और करमचारियों ने सतरकता दिखाते हुए मरीच को हलद्वानी रेफर कर दिया बतादे कि बाचपूर के ग्राम कनोरा का निवासी यूवक दिल्ली के पहाड़ गंज में सेलूब का कारे करता है यूवक अपने दो साथियों और ड्राइवर के साथ गुरुवार को काशिपूर आ रहा था कि कुंड़े थानचे के सूरे चोकी के पास बने बॉर्डर पर द्वारा उन्हें रोग लिए गया जिसके उपरांद मौके पर मौजूद चिकिस्टे को ने स्कीनिंग कर चारों यूखो को काशिपूर के सरकारी अस्पताल में बने आईसोलेशन बाट में भर्तिक रा दिया जहां चिकिस्टे को ने यूखो का ब्लेट सेंपल लेकर जिसमें एक यूखकी रिपोर्ट कोरोना वारेस पॉजिटिव आई है करोना के रहने वाले तो यह कल चार लोगों के सांद एक ड्राइवर सही चार लोग दिल्ली पहाड़गंज से आया है एतियात्य तो पर इनको हस्पिटल में रखा गया था आज इनका सेंपल जो है सु इसलेक्शन वार्ड जो हमारे हाँ बनाए वह है दूदरुपुर दिस्टिक हॉस्पिदल में वहां बेगे जा रहा है